नमश्कार फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी वेजिटेरिन फूड स्टेंड में आपका स्वागत है तो शिवरात्री आ रही है तो शिवरात्री के लिए कुछ बनाना पड़ेगा ना जो कि क्योंकि ब्रत रखते हैं उस दिन तो कुछ ऐसा हो कि इसे पूरा दिन एनर्जी मिली र तो और जो नए है मेरी वीडियो पर वे बैल आइकन को दबा दे ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके चलिए शुरू करते हैं इसके लिए मैं ले लिए एक कटोरी मूफली जितनी मूफली है उसी मतलब उत्रही मैंने मखाना लिया है उत्रही गुड लिया और एक गिल सबसे पहले मैं गुड को कस लूंगे अच्छी तरह से कद्दू कस कर लोगी ताकि जल्दी घुल जाए यह देखिए मैंने गुड को कस लिया है और अब हम क्या करेंगे जो हमने दूद लिया है उससे हमें सिरफ दो मिनट दो मिनट भी जादा ही है डेड़ मिनट के लिए इतना गरम करना है कि हमारी उंगली उसे असानी से सहन कर सके ज़्याद तेज गरम भी नहीं थंडा है ऐसा है तो हमने दूद को कर लिया है गरम उसे रख दिया साइड में अब मैं क्या करूंगी सबसे बहले बना कोई घी कुछ नहीं डालना हमें इसे रोस्ट कर लेंगे क्योंकि जब उसके क्रैक से पढ़ने होने लगे चटर पटर बोलने लगे हैं कि मुफली बन चुकी है उसको निकालके मैं मखाने भी ऐसे खाली कड़ाई में रोस्ट कर लूंगी और उसे साइड में रख देंगे अब मैं क्या कर दूद ले लिया मैंने अब उसमें डाल द करेंगे साइड में खाने बड़ी टेस्टी लगती है यह मिठाई और यह देखिए अब मैं क्या करूंगे कपड़े में लेके मुफली इसको ऐसे मसल रही हूं हाथ से छिलके बड़ी असानी से उतर जाते हैं यह देखी इस तरह से और जो थोड़े बहुत रहे हैं उसे है हम मिक्सी में मुफली को पिसेंगे पर एगदम मत पीसे इसे पहल समॉड पर पीसी कि इसमें भी ऑल होता है मुफली में भी इपना वह पीस दिया अब हम पिसलेंगे मखानों का भी मैंने पाउडर बना लिया है और इधर देखिए हमारा गुर्भी गुल चुका है ज्या दालोंगे आप चाहें तो ड्राय फ्रूट चाहें बदाम पीसके डालना चाहते हैं वो भी डाल सकते हैं बदाम काजू पर मैं नहीं डालूंगे आशी बना दियू मैं और जो यह दूद है इसका गुड़ वाला इसे हम छान लें ताकि को इंप्यूर्टी होगी तो उपर आ अजय को मिला लेंगगे हम तूह कि सब्सक्ति अफ्रव शचाया अभी आप सोच जएवन की मैं आपसो वहां कि मैं बन चोण करने के और मेरे पास नहीं है तो मैं इसी तरह से चार से पांच मिनट भी नहीं लगेंगी यह बिल्कुल देखे ठीक होता चला जाएगा अब मेरे पास यह खरगुजे के बीज है मैंने वह भी इसमें डाल दूए अगर आप डालना चाहें तो इसमें मिल्क पाउडर डाल सब्सक्राइब कर दो तीन चमाच पर मैं नहीं डाल गी भी डाल सके एक चमाच पर आम भीना घी बिना मिल्क पाउडर और बिना चीनी के बना रहे हैं तो इस देखिए मेरा बिल्कुल थिक सा हो गया था जमने के तो मैंने एक प्लेट लेकर बटर पेपर रखे लिए हलका सा मैंने हलका सा बटर पेपर घी लगाया ताकि नीचे ना चिपके और इस पर बैटर लगा के और उसके अपर थोड़े से और बुझे के बीज डाल दूंगी इसको सेट कर लें बड़ी जल्दी सेट हो जाती है मुश्किल से एक घंटा लगता है यह यह देखिए मैंने एक बटर पेपर और उपर से रखके इसे अच्छी तरह से प्रेस कर लिया रहा है ताकि बिल्कुल प्लेन सा हो जाए यह देखिए जो शेप देनी आप इसको वही कट लीजिए जो यह देखिए मैं अम मैं इसे जमाद ऊगी एक दो घंटे एक गंटे के लिए और एक गंटे बात कहिest एक तरते हैं तो कि ईसाने से कितने इसे कट रहे हैं यह देखिए ठीजाइक ख ये देखिए हमारी बर्फी हो गई है तैयार शिवरात्री के लिए आप भी खाईए और मज़े करिए आपको पूरा दिन एनर्जी मिली रहेगी इससे देख बड़ दुरूर बना के देगी